नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से मैं निधि श्रीवास्तव एक बार फिर से Sanskrit की इस कक्षा में कक्षा दसवीं के UP Board के छात्रों का स्वागत करती हूँ। छात्रों, पूर्व की कक्षा में हमने आपको पद्य पीयूषम द्वितीय पाठा अर्थात वृक्षाणाम चेतनत्वम के विषय में बात की। हमने आपको बताया कि इस अध्याय में महर्षि भृगु और महर्षि भारद्वाज के द्वारा वृक्षों में भी चेतनता होती है, जागृति होती है, यानी प्राण होता है, इसके विषय में चर्चा हो रही है, वो भी श्लोकों के माध्यम से। और यह पाठ भी महर्षि वेदव्यास द्वारा रचित महाभारत से उद्धृत किया गया। <coughs> तो छात्रों, पूर्व <coughs> पूर्व के श्लोकों में आपको ये बताया गया कि महर्षि भृगु कह रहे हैं कि ये हमारा पूरा शरीर पांच तत्वों से मिलकर बना है और वो पांच तत्व हैं जल, वायु, अग्नि, पृथ्वी और आकाश। ठीक है, तब महर्षि भारद्वाज कहते हैं कि जब हमारा शरीर पांच तत्वों से मिलकर बना है और इसमें पांच इंद्रियां भी हैं जो कि आंख, नाक, कान ये सब हैं, तो फिर वृक्षों में जो कि कहा जाता है कि वृक्षों में सांस होती है, वृक्षों में प्राण होते हैं, वृक्ष भी चेतनता रखते हैं, तो वो दिखाई क्यों नहीं देते हैं? ऐसा महर्षि भृगु वहां पर उनसे प्रश्न कर रहे हैं, सॉरी भारद्वाज। ठीक है, तो छात्रों आगे के श्लोकों में महर्षि भारद्वाज क्या पूछते हैं महर्षि भृगु से, उसको जानने के लिए आइए हम लोग देखते हैं क्लास टेन Sanskrit पद्य पीयूषम का द्वितीय पाठा वृक्षाणाम चेतनत्वम का तृतीय भागा। छात्रों, Sanskrit पद्य पीयूषम द्वितीय पाठा वृक्षाणाम चेतनत्वम प्रस्तुत पाठ में भी श्लोकों का अन्वय और Hindi भाषा में संदर्भ सहित व्याख्या के साथ साथ हमने विशेष पर भी प्रकाश डाला है। तो छात्रों, श्लोक नंबर छह देखिए। भारद्वाज उवाच, यानी महर्षि भारद्वाज बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? न शृण्वन्ति न पश्यन्ति न गंध रस सेवी, गंध रस सेविना। ठीक है, न च स्पर्शम विजानान्ति ते कथम पांच भौतिका। ठीक है, ये उन्होंने वृक्ष के लिए कहा क्या कि न शृण्वन्ति न पश्यन्ति न गंध रस सेविना न च स्पर्शम विजना विजानान्ति ते कथम पंच भौतिका।
ठीक है, तो छात्रों श्लोक का अन्वय करने के लिए हमको कर्ता कर्म क्रिया और इनके विशेषण को अन्य विभक्तियों के साथ एक पंक्ति में नियोजन करना ही अन्वय है। तो छात्रों अन्वय देखिए इसका कि वृक्षाः न शृण्वन्ति यानी वृक्ष जो है वो नहीं सुनते हैं, न पश्यन्ति न गंध रस सेविनः सन्ति, न च स्पर्शं विजानान्ति ते पांच भौतिका कथम भवितुम अर्हति। ठीक है छात्रों, बहुत अच्छी बात उन्होंने कही महर्षि भारद्वाज ने। तो छात्रों प्रस्तुत श्लोक का भी हमको संदर्भ लिखना है और संदर्भ में लिखना है कि प्रस्तुत श्लोक जो है वो महाभारत से संग्रहित Sanskrit साहित्य के पद्य पीयूषम के वृक्षाणां चेतनत्वम शीर्षक से लिया गया है। और इस अवतरण में महर्षि भारद्वाज वृक्षों में भी पांच भौतिक होने में शंका करते हुए कहते हैं। क्या कहते हैं देखिए कि वृक्षाः न शृण्वन्ति न पश्यन्ति न गंध रस सेविना, अर्थात महर्षि भारद्वाज कह रहे हैं कि जो ये वृक्ष हैं ये जंगमों की तरह से न सुनते हैं, न शृण्वन्ति यानी नहीं सुनते हैं, न पश्यन्ति यानी नहीं देखते हैं, न गंध रस सेविना, ना ही ये <clears throat> गंध यानी स्मेल और रसों का सेवन करते हैं, न चाहे स्पर्श विजानान्ति यानी और ये साथ ही साथ वो स्पर्श को भी नहीं जानते यानी टच भी नहीं करते हैं। ते पांच भौतिका कथम भविर्तुमर्हति, तो फिर ते यानी ते तो कथम यानी कैसे, भवितुमर्हति यानी हो सकते हैं पांच भौतिका यानी पांच भूतों से बने हुए। तो वो क्या कह रहे हैं कि ये जो वृक्ष है वो हम मनुष्यों की भांति ना तो सुनते हैं, ना देखते हैं, ना गंध स्मेल करते हैं, ना रसों का सेवन करते हैं और ना ही स्पर्श करना जानते हैं। तो फिर ये किस प्रकार से पांच भूतों से बने हुए हैं, ऐसा महर्षि भारद्वाज कह रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर विशेष में गंध रस सेविना में द्वंद्व समास है कि गंधश्च रसश्चेति गंध रसो तो सेवन्ते इति द्वंद्वः समासः। नौ फिर नेक्स्ट श्लोक में महर्षि भारद्वाज कह रहे हैं कि अद्र अद्रवत्वादन अग्नि अद्रवत्वादन वादन अग्नि त्वाद वायुतः आकाशस्य प्रमेयत्वाद वृक्षाणाम नास्ति भौतिकम। अद्रव अद्रव अत्वाद न अग्नि <clears throat> त्वाद वायुतः आकाशस्यास प्रेम प्रमेयत्वाद वृक्षाणाम नास्ति भौतिकम। <clears throat> छात्रों, श्लोक बहुत डिफ़िकल्ट है, थोड़ा सा ध्यान से उच्चारण कीजिएगा कि श्लोक का अन्वय करने के लिए हमको कर्ता, कर्म, क्रिया और इनके विशेषण को अन्य विभक्तियों में एक साथ एक पंक्ति में नियोजन करना है। तो इस श्लोक का अन्वय देखिए कि वृक्षाणाम अद्रवत्वात्, अग्नित्वात्, अभूमित्वात्, अवायुता, आकाशस्य अप्रिय अप्रय प्रेम यत्वात् च तेषां भौतिकं न अस्ति। ठीक है, वो क्या कह रहे हैं कि वृक्षाणाम अद्रवत्वात्, ठीक है, यानी वृक्षों में रुधिर नहीं होता, खून नहीं होता। तो छात्रों, अन्वय के बाद हमको इसकी व्याख्या करनी है और व्याख्या करने के लिए हमको संदर्भ ज़रूर जानना है इसका। तो प्रस्तुत श्लोक महाभारत से संग्रहित Sanskrit साहित्य के पद्य पीयूषम के वृक्षाणाम चेतनत्वम शीर्षक से लिया गया है और इस अवतरण में वृक्षों में पाँच भूतों का अभाव होने के कारण वे कैसे पंच भौतिक हो सकते हैं, इस प्रकार महर्षि भारद्वाज डाउट प्रकट करते हैं, यानी शंका प्रकट करते हैं। ठीक है, तो देखिए वो क्या कह रहे हैं कि वृक्षाणाम अद्रवत्वात् यानी वृक्षों में अद्रवत्वात् यानी अद्रवत्वात् यानी वृक्षों में रुधिर आदि के अभाव में, <clears throat> अग्नित्वात् यानी अग्नि यानी आकाश आदि के अभूमित्वात् यानी भूमि के त्वात्, तो वृक्षों में रुधिर आदि के अभाव में द्रव रूप के ना होने के कारण, अग्नित्वात् यानी अग्नि रूप के ना होने के कारण, वृक्षाणाम आद्रत्वात् यानी वृक्षों में रुधिर नहीं है तो वहां द्रव नहीं है, तो इसलिए वो कह रहे हैं कि वृक्षों में रुधिर आदि के अभाव में द्रव रूप ना होने के कारण और अग्नित्वात् यानी अग्नि रूप ना होने के कारण, अभूमित्वात् यानी भूमि रूप ना होने के कारण यानी भूमि रूप के ना होने के कारण, अवायुता यानी वायु रूप के ना होने के कारण <clears throat> और आकाश से अप्रेमत्वात् यानी और आकाश के ज्ञेय तत्व ना होने के कारण यहाँ पर उनका रूप पंच भौतिकों से कैसे बना है यानी नहीं बना हुआ, यानी वृक्ष में <coughs> सॉरी छात्रों, इन सब चीजों का अभाव है जिसके कारण वृक्ष में पांच भौतिक तत्व नहीं है। यहाँ पर समझ लीजिए छात्रों व्याख्या में कि वृक्षों में रुधिर आदि के अभाव में द्रव रूप ना होने के कारण, अग्नि रूप ना होने के कारण, भूमि रूप के ना होने के कारण, वायु का अंश ना होने के कारण और आकाश के ज्ञेय तत्व ना होने, ज्ञेय तत्व यानी जो भी उसमें मामूल मामूली तत्व हैं उनके, तो जो भी तत्व आकाश के वो ना होने के कारण उनका रूप जो है वो पंचभूतों से नहीं बना, यानी विश्व जो वृक्ष है वो पांच भूतों से नहीं बने। विशेष में छात्रों अद्रवत्वात् में नास्ति द्रवा येषु ते अद्रवा अथवा बहुव्रीहि समास है।
और अवायुता में अवायु प्लस तसिल यानी तल प्रत्यय है। आकाशस्य अप्रमेयत्वात् में न प्रमेय अप्रमेय यानी नहीं है तत्पुरुष, जहां भी अ लगता है तो वहां पे न प्रमेय नहीं है तत्पुरुष समास है। <clears throat> नाउ छात्रों, इतनी सब बातें जब भारद्वाज मुनि ने कह दी तो मुनि भृगु उनको जवाब देने के लिए आ जाते हैं। तो श्लोक नंबर आठ में मुनि भृगु क्या कह रहे हैं उसको जानने के लिए देखते हैं। <clears throat> घना नाम अपि वृक्षाणाम वृक्षाणामाकोश अस्ति न संशया तेषां पुष्प फल व्यक्तिर्नित्यम समुपव्य समुप समुपपाद्यते। यानी क्या करें कि घना नाम अपि वृक्षाणाम आकोश अस्ति न संशया तेषां पुष्प फल फल व्यक्तिर्नित्यम समुपपाद्यते। तो छात्रों, श्लोक का अन्वय करने के लिए कर्ता कर्म क्रिया और इनके विशेषण को अन्य विभक्तियों के साथ में सही ढंग से एक पंक्ति में नियोजन करना ही अन्वय कहलाता है। तो छात्रों, अन्वय देखिए इस श्लोक का कि घना नाम अपि वृक्षाणाम आकाशः अस्ति, अत्र संशया न अस्ति, तेषां पुष्प फल व्यक्ति नित्यम समुपपाद्यते। ठीक है, सम उपपाद्यते। छात्रों, इस श्लोक का भी संदर्भ है। प्रस्तुत श्लोक महाभारत से संग्रहित Sanskrit साहित्य के पद्य पीयूषम के वृक्षाणां चेतनत्वम् शीर्षक से लिया गया है। वही बात इस अवतरण में महर्षि भारद्वाज द्वारा किए गए वृक्षों की भौतिक भौतिकता के संदेह का समाधान करते हुए महर्षि भृगु कहते हैं। क्या कहते हैं ये देखिए कि घना नाम अपि, यानी घना नाम, घन यानी ठोस रूप, कि ठोस रूप के होते हुए भी वृक्षाणाम आकाशः अस्ति, यानी वृक्षों में आकाश तत्व अवश्य है। अत्र संशया नास्ति, इसमें कोई डाउट, कोई संदेह नहीं है। यानी <coughs> ठोस रूप होते हुए भी वृक्षों में आकाश तत्व जरूर है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तेषाम यानी क्योंकि उनकी जो है, तेषाम यानी उनकी पुष्प फल व्यक्ति, यानी क्योंकि उनकी फूल और फलों की उत्पत्ति नित्यम सम उपपाद्यते, यानी ये जो नित्य संभव होती है वो आकाश तत्व के द्वारा ही संभव होती है, ऐसा महर्षि भृगु कहते हैं। महर्षि भृगु क्या कह रहे हैं कि ठोस रूप के होते हुए भी वृक्षों में आकाश तत्व की उपस्थिति है, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि उनमें जो पुष्प और फल उत्पन्न होता है वो उस आकाश तत्व के माध्यम से ही उत्पन्न होता है। तो छात्रों यहाँ पे व्याख्या देखिए कि ठोस रूप होते हुए भी वृक्षों में आकाश तत्व अवश्य होता है, इसमें कोई संदेह नहीं है, क्योंकि उनके फूलों और फलों की उत्पत्ति नित्य संभव होती है, जो कि आकाश तत्व के अभाव में फल और फूल उत्पन्न नहीं हो सकते हैं। फलों और फूलों में भी आकाश तत्व होता है, बिना आकाश तत्व के उनका अस्तित्व ही नहीं होता है। ठीक है, तो इसलिए छात्रों वो कह रहे हैं कि वृक्षों में आकाश तत्व होता ही है, जिसके माध्यम से फल और पुष्प की उत्पत्ति होती है वृक्षों में। ठीक है, तो नौ छात्रों इस श्लोक का विशेष है पुष्प फल व्यक्ति में द्वंद्व समास है और व्यक्ति उसके बाद जो व्यक्ति है उसमें षष्ठी तत्पुरुष है। तो देखिए पुष्पाणी चा फलानी चा में द्वंद्व समास और तेषाम व्यक्ति में षष्ठी तत्पुरुष है। तो छात्रों इसी के साथ यह अंश यहाँ पर समाप्त होता है। आज के इस अंश पे महर्षि भृगु और भारद्वाज दोनों के कथन श्लोक है और दोनों ने ये बताया, महर्षि भारद्वाज कह रहे हैं कि वृक्षों में जब रुधिर नहीं, रुधिर नहीं है और अग्नि नहीं है, आकाश तत्व नहीं है, जब ये सब चीजें नहीं है तो वो पांच भूत तत्व कहाँ से, जब उसमें द्रव ही नहीं है, पान अग्नि ही नहीं है, भूमि ही नहीं है और वायु ही नहीं है, तो उसमें आकाश तत्व कहाँ से विद्यमान है। तो महर्षि भृगु उसका समाधान करते हुए कहते हैं कि जो फल और पुष्प वृक्षों में उत्पन्न होता है वो आकाश तत्व के माध्यम से ही उत्पन्न होता है। बिना आकाश तत्व के फल वृक्ष में फल और पुष्प नहीं उत्पन्न हो सकते। ठीक है छात्रों, तो यह अंश आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। आज छात्रों आज के इस अंश में अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप aas vidyalaya के ऐप को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट पूछ सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।